तो हिस्टो का मतलब होता है यूट्रेस यानि कि आपके बचेदानी की जाज और लेप्रिस्कोपी का मतलब होता है आपके पेट की अंदर की जाज और डैगनॉस्टिक का मतलब होता है पता लगाना यानि कि आपके यूट्रेस और पेट के अंदर से देखा जाता है कि उसके अंदर कोई गरबड़ी तो नहीं है जिसकी वज़े से आपको infertility phase करना पढ़ रहा है या फिर सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल होने के बाद भी आप मां क्यों नहीं बन पा रही हो इसलिए ये लैप्रेस्कोपी की जांच करवाने की जरूरत मुझे क्यों पढ़ी और फिर इसको करवाने के बाद ऐसा क्या हुआ कि मुझे नहीं आईवाई की जरूरत पढ़ी और नहीं IVF की जरूरत पढ़ी मैंने इसी तरीके से सिर्फ मेरा लैप्रेस्कोपी होने के बाद जिस महीने मेरा लेप्रिसकोपी हुआ उसी महीने मैंने कंसीव कर लिया तो ऐसा क्या हुआ और पूरी टेस्स की प्रोसेस क्या है मैंने किस तरीके से करवाया या क्या सोच करके मैंने करवाया यही सब इस वीडियो में मैं आप सब के साथ शेयर करूँगी तो जब मैंने अपना इनफर्टिलिटी का इलाज करवाना शुरू किया 2015 में विलखनों के विवेकानन हॉस्पिटल में तो वहाँ पे मेरे एक के प्रॉब्लम निकली की मेरे एक बहुत ही अच्छी तरीके से मिचोर नहीं होते थे और बनते नहीं थे फूटते नहीं थे मतलब तो डॉक्टर ने मुझे दवाया वगरा देनी शुरू कर दी एक बनने की और फिर उसके बाद इंजेक्शन भी उन्होंने दिये मुझे एक बूटने के लेगिन उसके बाद भी मुझे कोई भी फाइदा नहीं हो रहा था ऐसा करी मैंने विवेका नन में तो दो साल किया उसके बाद मैंने और भी डॉक्टर को दिखाया तो करी मैंने 5-6 साल तक मैंने एक बनने वाली दवाईया खा डाली थी कि एक नई बन रहे है जाहां भी जाती थी जाएक बन रहे है तो यह दवाई खाये इस दिन तो फोलिकलर स्टेडी और और यहोगा वगावगया वगरशव ज्वेका चलता रहा लेगिन फिर भी मुझे कोई भी फाइदा नहीं हुआ और मैं ایک और भी झाल नहीं कर पा रही थी एकी दवाई खाने से भी क्योंकि काफी दवाई खाने से भी बहुत जादा परिशानिया हो रही थी बहुत मन उब गया था कि दवाई खाते खाते फिर उसी बीच किसी ने बताया कि डॉक्टर सुनीता चंद्रा क्या आप जाए तो फिर उसी बीच मैं ग कर लिए ब्लेड वगएरा जाच कर लिए सारा मतलब जो भी प्रोसेस उनका था शुरू का जाच वगएरा का वो सब उन्होंने कर लिया हमारे पास पहले की रिपोर्ट होती भी है डीसेंट रिपोर्ट भी होती है लेकिन जिस डॉक्टर के आप जाओगे वह शुरू से अपन सब्लम आई तो उन्होंने भी फर्स टाइम तो मुझे एक बनने वाली दवाईया वगएरा एक दो महीने तक दी मतलब दो महीने वहां पर भी मैंने इसी तरीके से दी फिर उसके बाद उनको कुछ समझ में नहीं आया उन्होंने कहा कि तुम काफी बार यह इलाज कर चुकी कि हम अंदर से पता लगा सकते हैं कि सारी रिपोर्ट्स नॉर्मल आने के बाद भी क्यों नहीं कंसीव हो पा रहा है मतलब क्यों नहीं एक बार भी कंसीव हुआ तो यह इस जात से पता चल जाएगा कि क्या प्रॉब्लम है इससे मतलब अंदर का सब कुछ देखा जा सकता है इसको दूर्बीन जार्ज भी बोलते हैं जो कि अंदर कैमरा डाल करके वो डॉक्टर्स अपने मॉनिटर्स पर देखते हैं कि अंदर आखिर क्या दिक्कत है ट्यूब अगेरा में ब्लॉकेस तो नहीं है या फिर ट्यूब के पास कोई जाली अगेरा तो नहीं बन गई है ज इस तरीके से यह जांच होगी कैसे होगी तो फिर हम लोग घर आए और गूगल पे भी सर्च किया लेकिन यह जांच तो थी और काफी सकसेस रेड भी था इसका कि इसको कराने के बाद काफी पेशेंट को सकसेस भी मिलती है इसमें लेकिन उस टाइम यह मैं आपको 2018 की बात तो उनका रेट जो था वो काफी हाई था तक था उसके बाद जो मेडिसेन वगरा थी उसका अलग से चार्ज था तो उस टाइम थोड़ा सा सोच में पड़ गए कि अगर ये जैसे की करवाते भी है ये वाला टेस्ट तो क्या इसमें सक्सेस हमें मिलेगी कि नहीं क्योंकि इसक कोई सक्सेस नहीं मिली तो हम अदब थोड़ा सा हो गए कि पता नहीं इसमें भी सक्सेस मिले की ना मिले और इतना पैसा भी चला जाए कुछ समझ में नहीं आ रहा था तो नहीं क्या तो उस टाइम हम लोग शांत बैड़ गये तो फिर हमने कुछ समय तक हम लोग शांत लेपरस्कोपी भी किसी तरीके का जांच होता है उससे भी पता चल सकता है कि सारी रिपोर्ट्स वगएरा नॉर्मल आने के बाद भी क्यों नहीं कंसीव हो रहा है तो फिर मेरा दिमाग था कि लेपरस्कोपी में ही लग गया था कि अब मुझे कुछ ना हो चाह जितना भी लेपरस्कोपी कि करवाना है तो मैंने काफी जगे पता किया अप अच्छा था लेकिन इसनी नित्रम तुप्या है कि यह अपरेशन था क्या क्या नहीं होगा डर भी था कियासे करवाएंगे तो मतलब थोड़ा भाइब अगयरा था लेकिन फीर बहुत महन में था कि नहीं मुझे करवाना है मैंने सोच लिया था कि मुझे अब लेप्रस्कोपी करवाना है लेकिन यह नहीं सोचा था कि बस किसी ने बताया और तुरंध हम उस पर तूट पड़े पहले मैंने काफी जगे इसके बारे में पता किया तब जाकर मैंने ये लेपरस्कोपी और हिस्टोग्राफी करवाने की सोची बात ऐसे किसी से हुई तो उन्होंने मुझे सज़ेस्ट किया कि तुम एक बाद आकर कि गवर्मेंट हॉस्पिटल में क्यों नहीं देखती हो शायद वहाँ पर रेट थोड़ा कम हो और वहाँ पर डॉक्टर्स वगेरा भी काफी अच्छी हैं वहाँ पर तुम्हारा अच्छे से इलाज हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर पेशन भी काफी आते हैं और जो है गवर्मेंट हमें जब अच्छी सुविधाय दे रही है तो हम उसका फाइदा क्यों न उठाएं और तो फिर उसके बाद मैं जो है गवर्मेंट हॉस्पिटल यानि की लखनाओ के केजी एम्यू हॉस्पिटल में मेडिकल कॉलेज में गई जो कि वहाँ पर महिला का हॉस्पिटल जो है वह बिलकुल अलग कर दिया गया है उसका नाम है कुईन मेरी हॉस्पिटल वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ महिला की जाचे वगयरा होती है तो फिर मैं वहाँ पर तो वहाँ पर मैं देखी जाकर के कि इतनी वड़ी लंबी लाइन लगई थी कि मैं देखकर ही बहुँत अक्का हो गई कि इतनी लंबी लाइन में लगना पड़ेगा फिर कितने बचें मेरा नमबर आए गगा कोई बोले चाहे ना बोले, मैं पूसती रहती हूँ कि क्या यहां पे यह होगा, क्या यहां पे ऐसा हो सकता है, यहां के डॉक्तर कैसे हैं, मतलब यह गयरा बगधा, जब तक मैं लाइन में खड़ी थी, तब तक यही सा बात शीत करती रही, तो कुछ लोगों ने कुछ बताया कुछ ने कुछ बताया कुछ ने कहा डॉक्टर अगर रिफर करते है तो होता है कोई बोल रहा था यहां पे होता ही नहीं है फिर मैं सोची एक बार ट्राइ करने में क्या जाता है चलो परचादो बनी गया है तो अंदर चलके बात करते हैं तो वहाँ पे जब मैं अंदर गई तो वहाँ का हालत दे करके तो और भी ज़ादा शौक थी कि इतनी ज़ादा भीरती महाँ पे कि मलब पाओं रखने की भी वहाँ पे जगे नहीं थी बिल्कुल इतने जादा पेशन्त थे वहाँ पर जिन्हों ने अपनी चेर कबजा ली थी वो तो कबजा ली थी फिर वो उठने का नाम नहीं ले रही थी फिर मैं करेब 10 बज़े से लेके 2 बज़े तक वहाँ पर खड़ी ही थी मैं ही नहीं खड़ी थी और भी अच्छा होता है तो फिर मेरा नंबर आया उसके बाद तो फिर मेरा नंबर आया तो मैं अंदर गई खड़ी रही खड़ी रही तो उसके बाद जो है जूनिया डॉक्टर आती है जो की रेजिडेंस होती है वो मतलब डॉक्टरी जूनिया डॉक्टर होती है तो फिर वो आई उन्होंने पूरी मेरी हिस्ट्री जानेगी, कितने सालों गया हैं शादी को, कितने सालों से इलाज करा रही हो, कहां कहां करा चुकी हो, क्या क्या करा चुकी हो, ये सब उन्होंने रिपोर्ट्स ली मेरी पुरानी, उसमें से जो भी उन्हें नोट करना था, उन्होंने एक किसे पूछा जो भी उनको पोचा था कि मादलब किस कहा कहा दिखा चुके हो कितना साथा को हो गया है और कितना पुरेड़ आता है कब आता है यही सब उन्होंने पोच sylis Qe per Sec também ON फार्म पूछा पूछा उन्होंने भी मुझे काफी सारे तैस्ट वग्ए Mrs Lazic säga ≩ to जैसे कि यह आप देख सकते हो यह मेरी हिस्ट्री उन्होंने लिखी थी और यहां पर उन्होंने जाजे वगरा लिखी थी और यह देखे एडवाइस किया था उन्होंने बहुत सारी जाजे वगरा टेस्ट की है और अल्टरा साउंड है इसमें इन में से काफी टेस्ट वगेरा थे जो मेरे पहले हो चुके थे काफी क्या थे बहुत जितने भी जांचे उन्होंने लिखी थी वो मेरी पहले भी काफी हो चुकी थी कई बारी हो चुकी थी सारे यह थे कि ब्लेड टेस्ट ही वगेरा थे लेकिन गौर्मेंट हॉस्पिटल मे जाओ तो यह होता है कि एक्स्ट्रा भी कुछ जाचे वगेरा होती है जो कि प्राइबेट हॉस्पिटल में नहीं करवाते हैं डॉक्टर्स जैसे की होता है आपकी HIV की HIV जाच होगी आपके TV की जाच होगी और उसमें से एक जाच जो थी वो नई थी मेरे लिए वो थी एंडोमेटरियल बायोपसी थी तो एंडोमेटरियम बायोपसी जो था वो पहली भार में जाच का नाम सुन रही थी और वहाँ पे भी मुझे लगा कि अच्छा ये भी कोई जाच होती है जिससे पता चल सकता है कि अंदर यूटरियस में आपके कोई परिशानी है या फिर कुछ तो फिर मैं वहाँ पे भी गए तो फिर मैंने सोचा कि अच्छा ये भी कोई जाच होती है endometrium biopsi जिससे ये पता चल सके कि आपके uterus में कोई दिक्कत तो नहीं है क्या दिक्कत है मैंने ये सोचा कि चलो यहां आने से भी मुझे कोई ना कोई फायदा जरूर होगा और कुछ ना कुछ हमें पता जरूर चलेगा कि आगे का process क्या है या फिर हो सकता है कि कोई दिक्कत ही हो हमारे uterus में ही कोई दिक्कत हो तो मैंने का चलो लेप्रस हो पी ना सही तो endometrium ही सही तो फिर ये था कि सारी ब्लेटे जाचे वगेरा जो थी अगले दिन मैं hospital गई तो वहां पर करवाया लेकिन इसमें से बहुत सी जाचे जो थी मुझे करवाने में कम से कम 10 दिन लग गए थे सिर्फ जाचे करवाने में उसके पाद जो रिपोर्ट्स आनी थी वो तो और जादा दिन लग गए थे 15 दिन क्योंकि ये government hospital है किसी एक बंदे की तो जाच वगेरा होनी नहीं है यहां पर हजारों में लोग आते हैं तो सभी की रिपोर्ट्स जाच वगेरा होती है तो रिपोर्ट्स में थोड़ा टाइम लग जाता है और जो एंडोमेट्रियम जाच थी वो पीरियड के 21 दिन पर होनी थी तो जब मेरा नेक्स पीरियड आता उसके 21 दिन पर होनी थी तो तो इसी तरीके से करकर के जब मेरा endometrium जांच की बारी आई तो मैं जुलाई में endometrium करवाने के लिए गई डॉक्टर के पास तो जुलाई में मेरा endometrium नहीं हो पाया क्योंकि जो condition थी endometrium की जांच करवाने के लिए तो वो condition मुझे पहले से पता नहीं थी तो फिर उस महीने मेरी जांच नहीं हो पाई तो फिर next month अगस्त में जब मेरा endometrium हुआ तो उसके बाद 15 दिन के बाद जब मेरी ये रिपोर्ट मिली उसके बाद फिर मैं सितंबर के फर्स्ट वीक में गई डॉक्टर को अपनी सारी रिपोर्ट वगेरा क्योंकि एक महीने मुझे ये जांच वगेरा करवाने में और रि जिए यहां के इंडायों की इंडामेटर मुझे नहीं नहीं निकला तो वहां पर जब मैंने डॉक्टर को रिपोर्ट दिखाई तो उन्होंने मुझे बोला कि रिपोर्ट में तो कुछ भी नहीं आया है और मैं तुम्हारी एचस्जी की जांच लिख देती हूं तो मैंने बोला कि मैं मुझे HSG नहीं करवाना है, क्योंकि मेरी HSG जो है, अभी 6 मेने पहले ही मैंने करवाई थी, और मेरी नॉर्माल आई थी, मेरी तोनों ट्यूब जो है, ठीक है, मैं मेरा 3 बार HSG हो चुका है, और कुछ भी नहीं आता है उसमें, और काफी पेंट भी होता है, तो मेरा Leproscopy कर दीजे, मैं गई थी Leproscopy करवाने के लिए वहाँ पे, तो मैं सोची रही थी कि कम मैं डॉक्तर से बोलू Leproscopy करवाने के लिए, लेकिन जब हम किसी Hospital जाते है, वहां पे ऐसा तो नहीं होता है, कि हम तुरन गए, क्योंकि हम patient हैं, हम तुरन गए, हम आपे ऐ जो कि हमें follow करना होता है तो जब हम किसी डॉक्टर के पास गया है पहले हम उसकी चुनेगे उसके बाद ही वो हमारी सुनेगा तो पहले मैंने उनकी सारी बाते वगरा सुन लिए मैंने जिसमें कुछ भी नहीं निकला तो मैंने उन्हे बोला कि मैम प्लीज मेरा लेपरस्कोप के बारे में कैसे पता तो मैंने बोला कि मैं पहले एक डॉक्टर को दिखा रही थी उन्होंने ही मुझे प्राइवेट दॉक्तर थी वह उन्होंने सजस्जेस किया था कि आप लेप्रस्खोपी करवा लीजे लेकिन वहां पे मैं नहीं करवा पाई ती किसी कारणवर्स तो मैं यहां पर गौर्वर्मेंट होस्पिटल में आई हूं तो उन्हों ने बोला कि ठीक है मैं तुम्हारा लेप्लिकेशन लिखना पड़ेगा और उसमें लिखना पड़ेगा कि यह टेस्ट जो है मैं अपने बेस पर करवा रही हूं यानि कि मैं खुद कहा रही हूं डॉक्टर से करने के लिए लेप्लोस्कोपी और इस्टोग्राफी क्योंकि अभी यह प्रोसेस यहां पर नहीं होता जब तुम्हारा एच एसजी हो जाता उसके बाद ही हम जब आई यू आई यह आई वी एफ करना होता है तब ही लेप्लोस्कोपी की जाच करते हैं तो हमने बोला कि ठी जब मैं अपने हजबन के साथ गई तो उन्होंने सारी अप्लिकेशन जो भी फॉर्मेलिटी वगरा थी वो उन्होंने पूरी की और मैंने लेप्रिस्खोपी के लिए मतलब वहां पर बोल दिया कि मैं लेप्रिस्खोपी करवाना चाहती हूं